राया चेत्र में एक वरद्ध महिला के साथ ठगी का मामला सामने आया है बस में बराबर की सीट पर बैठी महिला ठग ने वरद्ध के कानों से कुंडल और नगदी पार कर दी जिसे लोगों की मदद से पकड़ लिया गया पीडित महिला लक्षमी देवी माट के गाओं भद्रुवन की रहने वाली है जो साधाबाद से दवा लेकर घर वापस जा रही थी अब मेरा कहें वो मेरा थाने में है आपने क्या कारवाई कर रही है तुमने कर दावाई में तक अब जाने वाई में तक रही है तो खुब बन तक अले और उपर अगरें भी ना साखी गोली देदें यह जाए रही तो अधिया शामांता तुमारा अधिया वही कुंदला यह फई साई शाए पाई शेसर काई शेसर शाख शेसर बद्दद आए झाल झाल